दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज मैं एक ऐसा वीडियो लेकर के आया हूं आपके लिए जिसमें जो जानकारी है आप सभी को ये चाहिए ही चाहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। आप सभी मेरे अलग अलग videos पर कमेंट करते हैं, जैसे nutricharge woman पर कि किसे लेना है, कैसे लेना है, कब लेना है, या प्रोडक्ट पर कि कैसे लेना है, nutricharge man पर कि कैसे लेना है, क्यों लेना है, कब लेना है। तो इन सब के लिए मैंने एक पीडीएफ के द्वारा आपको बताना यहाँ पर कोशिश किया है कि जिससे आपको समझ में आ जाए कि कौन सा प्रोडक्ट कब लेना है, किसे लेना है और कैसे लेना है। ये तीन क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण है। सभी न्यूट्रीचार्ज के प्रोडक्ट की जानकारी मैं आपको इसमें देने वाला हूं कि किसे लेना है, कब लेना है और कैसे लेना है। मैं आपको यहाँ कोई फ़ायदे नहीं बताऊंगा क्योंकि फ़ायदों के लिए मेरा इंडिविजुअल अलग अलग वीडियो है। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले nutricharge woman किसे लेना है? उन सभी लड़कियों को और महिलाओं को जिन्हें मासिक धर्म होता है। कब लेना है? नाश्ते के बाद लेना है। कैसे लेना है? एक टैबलेट पानी के साथ लेना है। फिर है न्यूट्रीचार्ज स्ट्रॉबेरी प्रोडक्ट। ये तेरह वर्ष से अधिक उम्र की सभी लड़कियों और महिलाओं को लेना है। ये नाश्ते के बाद लेना है या फिर नाश्ते की जगह आप nutricharge woman की एक टैबलेट के साथ इसी प्रोडक्ट को ले लीजिए, जिससे ये संपूर्ण पीवीएमएफ नाश्ता बन जाता है। इसको आप पानी से ले सकते हैं या ठंडे दूध जो सामान्य तापमान पर हो उसके साथ ले सकते हैं। या न्यूट्रीचार्ज प्रोडक्ट का एक सैशे आप एक केले और पानी को साथ में ब्लेंड करके स्मूदी बनाकर भी पी सकते हैं। nutricharge man तेरह वर्ष से अधिक उम्र के सभी लड़कों और पुरुषों को लेना चाहिए। इसको नाश्ते के बाद लेना है और एक टैबलेट पानी के साथ लेना है। चलिए आगे देखते हैं। आगे है न्यूट्रीचार्ज कोको प्रोडक्ट। ये भी तेरह वर्ष से अधिक उम्र के सभी लड़कों और पुरुषों को लेना है। नाश्ते के बाद ले सकते हैं या नाश्ते की जगह nutricharge man की एक टैबलेट साथ में लेनी है, जिससे ये संपूर्ण पीवीएमएफ नाश्ता बन जाता है। पीवीएमएफ यानी प्रोटीन विटामिन मिनरल फाइबर नाश्ता बन जाता है। इससे आपको नाश्ता करने की जरूरत नहीं है, आप इसको ही यूज कर सकते हैं। इसे भी आप पानी से या ठंडे दूध से ले सकते हैं या न्यूट्रीचार्ज कोको प्रोडक्ट को आप एक सैशे उसको केले और पानी के साथ में स्मूदी बनाकर पी सकते हैं। अब है केसर पिस्ता प्रोडक्ट। न्यूट्रीचार्ज केसर पिस्ता प्रोडक्ट चौदह साल से अधिक उम्र के सभी लड़कों, लड़कियों, पुरुषों और महिलाओं को लेना चाहिए। इसको दिन में किसी भी समय खराब गले या जुकाम की स्थिति में रात को सोने से पहले लेना चाहिए। यानी दिन में आप किसी भी समय वैसे तो पी सकते हैं, यदि आपका गला खराब है, जुकाम वगैरह हो रहा है तो रात को सोने से पहले इसको लीजिए, गर्म दूध में आप इसको ले सकते हैं। न्यूट्रीचार्ज केसर पिस्ता प्रोडक्ट को एक स्कूप को गल, एक गिलास गर्म पानी में लेना है और इच्छा अनुसार शक्कर मिला देनी है क्योंकि इसमें शक्कर नहीं आती है। अब है न्यूट्रीचार्ज किड्स, कोको वाला या मैंगो वाला कोई भी फ्लेवर। डेढ़ साल से तेरह साल तक के सभी बच्चों को लेना चाहिए। दिन में दो बार देना है, सुबह और शाम को। nutricharge kids के एक स्कूप को एक गुद्देदार फल, ठंडे दूध और शक्कर के साथ ब्लेंड करके एक स्वादिष्ट स्मूदी बना करके देना है, जिससे बहुत ही टेस्टी लगेगा और बच्चा आसानी से ले पाएंगे। इसके बाद में है nutricharge veg omega.
चौदह साल से अधिक उम्र के सभी लड़कों और लड़कियों, पुरुष और महिला को लेना चाहिए। इसको नाश्ते के बाद लेना है, एक कैप्सूल लेना है पानी के साथ में। साथियों, यहाँ पर क्या है कि आप देखेंगे नाश्ते के बाद एक दो चीज़ें हैं तो आप एक साथ इसको मत लीजिए। जैसे नाश्ते के बाद ओमेगा को पहले ले लिया, फिर थोड़ी देर बाद में मैन को ले लिया, ऐसे करके आप ले सकते हैं। अब है न्यूट्रीचार्ज व्यू। दस वर्ष से चौदह वर्ष के बीच सभी बच्चों को एक दिन छोड़कर एक दिन लेना है, यानी अल्टरनेट डेज लेना है। चौदह साल से अधिक उम्र के सभी लड़कों, लड़कियों, पुरुष और महिलाओं को इसको रोजाना लेना है। रात के खाने के आधे घंटे बाद इसको लेना है और एक कैप्सूल पानी के साथ में लेना है। फिर न्यूट्रीचार्ज एस फाइव, चौदह साल से अधिक उम्र के सभी लड़कों, लड़कियों, पुरुषों और महिलाओं को इसको लेना है। खाने के तुरंत बाद लेना है और एक कैप्सूल पानी के साथ लेना है। खाने के तुरंत बाद, दिन के रात के जो भी आप ले सकते हैं। अब है nutricharge D H A two hundred. ध्यान से समझिए साथियों, क्योंकि इस पे ज़्यादातर लोगों के डाउट होते हैं। किशोरियों को लेना है, गर्भवती महिलाओं को ले सकते हैं। गर्भधारण से पहले दिन से लेकर बच्चे को दूध पिलाने की पूरी अवधि तक उन सभी को जो अपने मस्तिष्क को सक्रिय रखना चाहते हैं और मानसिक विकारों से बचना चाहिए, लेना चाहिए। यानी ये किशोरियां ले सकती है, गर्भवती महिलाएं ले सकती है, या वे सभी लोग ले सकते हैं जिनको मानसिक विकारों से बचना है। इसको आप दिन में किसी भी समय ले सकते हैं, लेकिन रोजाना उसी समय पर लेना है। मान लीजिए एक दिन आप दिन में ले रहे हैं तो अगले दिन भी आपको दिन में ही लेना है, फिर डेली आपको दिन में ही लेना है। कैसे लेना है? दो कैप्सूल लेने हैं पानी के साथ में। इसके बाद में न्यूट्रीचार्ज डी एच ए ट्विस्ट है, ये किसको लेना है ध्यान से देखिए। बच्चे को ऊपरी आहार शुरू करने से लेकर दो वर्ष की उम्र तक एक कैप्सूल देना है। यानी जब बच्चा खाना खाना स्टार्ट करता है एक्स्ट्रा दूध के अलावा, तो आपको देना है दो वर्ष की उम्र तक एक कैप्सूल। इसका एक कैप्सूल 50 एम जी का होता है, डेली देना है। दो वर्ष से छह वर्ष की उम्र तक दो कैप्सूल देना है जो 100 एम जी के हो जाएंगे। रोजाना छः वर्ष से बारह वर्ष की उम्र तक तीन कैप्सूल देना है जो डेढ़ सौ एम जी तक हो जाता है। दिन में किसी भी समय दे सकते हैं। कैप्सूल को घुमाकर खोलना है, इसके अंदर डी एच ए को बच्चे के आहार में मिला देना है। अब है न्यूट्रीचार्ज बायोएज। धूम्रपान करने वाले, मदिरा का सेवन करने वाले, कमजोर लीवर वाले, पीलिया से पीड़ित, पाचन की समस्या और एसिडिटी से पीड़ित लोगों को ये लेना चाहिए। दोपहर या रात का खाना जो भी ज़्यादा भारी हो के आधे घंटे बाद, या आप जब भी भारी खाना कर रहे हो उसके आधे घंटे बाद आप इसको ले लीजिए। एक टैबलेट पानी के साथ में लेना है। अब है न्यूट्रीचार्ज ग्लाइसिम टैबलेट और न्यूट्रीचार्ज ग्लाइसिम प्रोडक्ट। प्री डायबिटिक और डायबिटिक लोगों को लेना है। रोजाना सुबह खाली पेट में लेना है। टैबलेट को चबाकर खाना है। पाँच मिनट के बाद न्यूट्रीचार्ज ग्लाइसेम प्रोडक्ट के स्कूप को एक गिलास ठंडे लो फैट दूध या पानी में मिलाकर पीना है। आवश्यकता हो तो स्वीटनर मिला सकते हैं। जो भी आप स्वीटनर लेते हैं जब आपको शुगर है तब की बात कर रहे हैं पर। अब है न्यूट्रीचार्ज बीजे, जिनके घुटनों में ज़्यादा इस्तेमाल के कारण ऑस्टियोआर्थराइटिस के कारण दर्द होता है, जो लोग अपने घुटनों को नुकसान से बचाना चाहते हैं, शाम को पाँच से सात के बीच इसको लेना है। एक सैशे के पाउडर को एक गिलास सामान्य पानी में मिलाना है और टैबलेट को भी इसी पानी के साथ लेना है। अब है न्यूट्रीचार्ज एस एंड एफ। जिन महिलाओं का बॉडी फैट 30% से ज़्यादा है, जिन पुरुषों का बॉडी फैट परसेंटेज 25% से ज़्यादा है, उनको रात के भोजन की जगह ये लेना है। एक सैशे को एक गिलास ठंडे लो फैट दूध या पानी में मिलाना है। आप इसमें एक केला भी मिला सकते हैं। आप देखिए जो 25% और 30% आ रहा है, ये बॉडी स्कैनर पर जांच सकते हैं, उसके आधार पर ये बताया गया है। इसके बाद में nutricharge Gainer है। जिन महिलाओं का मसल्स 36% से कम है, जिन पुरुषों का मसल्स परसेंटेज 45% से कम है, ये परसेंटेज आप बॉडी स्कैनर पर जांच सकते हैं। उनको लेना है दिन में दो बार, दोपहर और रात के खाने के 30 मिनट पहले। nutricharge Gainer के एक स्कूप और न्यूट्रीचार्ज कोको प्रोडक्ट के एक सैशे को एक गिलास ठंडे पानी में या फुल फैट दूध में मिलाकर आप पी सकते हैं। अब है न्यूट्रीचार्ज रिफ्रेशर ड्रिंक। खेलकूद में सक्रिय लोग, प्रोफेशनल्स, लंबी दूरी के ड्राइवर और 18 वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोग जो सक्रिय रहना चाहते हैं वो दिन में किसी भी समय इसको पी सकते हैं और इसको ठंडा करके पिएं तो अच्छा लगता है। आप रोजाना एक से ज़्यादा ना पिएं। तो साथियों, ये था न्यूट्रीचार्ज के सभी प्रोडक्ट्स को कब लेना है, कैसे लेना है और किसे लेना है। बहुत ही महत्वपूर्ण आज की प्रश्नावली थी। आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो जरूर लाइक कीजिएगा और अपनी टीम में जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है। आप सभी हमें हर वीडियो पे कमेंट करते रहते हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो आपके लिए लाया है। साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी बता रहा हूँ कि इन सभी प्रोडक्ट्स की इंडिविजुअली जानकारी बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने चैनल पर दे रखी है। इसी चैनल पर सब मिल जाएगा, एक प्लेलिस्ट है न्यूट्रीचार्ज नाम से, उस पर आपको सब प्रोडक्ट्स के videos मिल जाएंगे। इनको इनकी संपूर्ण जानकारी मिलेगी। अब ये प्रोडक्ट पे लिखा तो है कैसे लेना है, लेकिन मैंने आपको ये नहीं बताया कि किसे नहीं लेना है। उसके लिए आप हमारे अलग अलग videos देखिए, आपको बहुत ही अच्छी जानकारी मिलेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।